अगर हमारे कानों में गंदगी है, मेल है, हमें मेलिए से साफ कराना पड़ता है, खोदा कुरली करानी पड़ती है, नहीं आपको कान साफ कराने की ज़रूरत नहीं है। एक ही बार में आपके कान की जितनी भी गंदगी है वो सारी बाहर हो जाएगी, बाहर निकल जाएगी सारी गंदगी। आपको कान में डालना है बादाम का तेल, इस कान में डालो दो तीन बूंद, फिर दस मिनट बाद इस कान में दो तीन बूंद डाल दो बादाम की, और बीस मिनट के बाद फिर आपको एक कप गर्म पानी लेना है। एक कप गर्म पानी करने के बाद पानी इतना गर्म ना हो जो हमें नुकसान दे जाए, पानी हल्का गुनगुना होना चाहिए। और एक सिरिंज ले लो, इंजेक्शन ले लो, उसमें पानी भर के और कान को ऐसे करके हल्के हाथ से पिचकारी मारनी है कान के अंदर। कान को ऐसे कर लो, जितनी भी कान के अंदर गंदगी है ना वो सब बाहर पानी के साथ साथ ही बाहर निकल जाएगी। फिर आपको ऐसी पिचकारी कान में मारनी है। पानी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए जो नुकसान दे जाए, बल्कि गुनगुना हल्का निवा पानी होना चाहिए। आप एक ही बार करोगे कान की सारी गंदगी बाहर निकल जाएगी। बाद।